डियस्पी बनने का सपना आखों में मगर घर में खाने को पैसे नहीं इतने खराब हालाद फिर भी डियस्पी बनने के बाद किया कमाल गरीब वेरोज़कार का मजाक उडाने लगे थे लोग माबाप करते थे मसूरी जब डियस्पी बना तो हर गरीब का समझा दर्थ एक विस्केट के लिए ढोता था तीन घंटे इंट ऐसी कसम खाकर की MPPSC की तयारी और बन कर दिखाया डियस्पी क्या खूब लिखा है किसी ने चाहे हूंगी ठोकरे हजार मैं समहलता रहूंगा गिरूंगा उठूंगा पर निरंतर चलता रहूंगा ये कहानी एक ऐसे ही होनहार काबिल अफसर की है जिन्होंने गरीबी देखी अपने पिता को धूप में जलते देखा मा को रोते देखा लड़के ने किया ऐसा संघर्ष आज करता है गरीबों की मदद सड़क पर बारिश में भीगती बूड़ी मा को सरकारी गाड़ी से अपने साथ घर तक छोड़ा अपनी मा जैसा सम्मान दिया फिर उनको अपना हग भी दिलवाया ऐसा दरियत दली आज की समय में देखने को कहा मिलता है नदी के खिनारे फूस के घर में पैदा हुआ अच मिस्त्री थे मा को खेतों में काम करने के लिए जाना पड़ता था अफसर की मा आज भी काटी है खेतों में घास अफसर बनने के बाद अपनी मा से मिले मा खुशी से हुई भाबुक डियसपी बनने के पांस साल बाद परसकी वर्दी में पहली बाद जब अपने गाउं में मास से मिले गया तो खुशी कि उनके आंसों रुक नहीं रहे थे आपने वीडियो में देखा ही होगा कैसे मा बेटी की बाद चीत हुई जिसका बीटा जिले का एक बड़ा पुलस्तधिकारी है उनके फेस पर तनिक भी घमड नहीं सोशल मीडिया पर काफी सक्री हैं डियसपी संतोष पटेल डियसपी संतोष पटेल फिलाल गौलियर के खाटी गाउं में डियसपी के पत पर काररत हैं संतोष पटेल सोशल मीडिया पर काफी सक्री रहते हैं आए दिन वो अपने वीडियो शेयर करते रहते हैं कुछ वीडियो में वो लोगों की मदद भी करते दिखते हैं हर वीडियो में महाल लोगों को कुछ ना कुछ अच्छा करने की सीख भी देते हैं बियरो रिपोर्ट इन्फोडेक्स 24